इलेक्ट्रॉन की खोज सर विलियम क्रुक्स ने कैथोड किरन निरावेशन नली की रचना की यह एक सील बंद काच की नली जिसमें कोई विशिष्ट गैस भरी होती है से बनी होती है और जिसमें दो धात्विक इलेक्ट्रॉड होती है अर्थात एक कैथोड और एक एनौड विपरी दिशाओं पर जो विद्धुत के उच्छ वोल्टेज सोत्र से जुड़े होती है निरावेशक नली एक निर्वात पंप से जुड़ी होती है जिसका उप्योग गैस को बाहर निकाल कर अंदर दाब कम करने के लिए किया जाता है दोनों इलेक्ट्रॉडों के बीच उच्छ वोल्टेज 10 किलोवाट से 20 किलोवाट लगाया जाता है और निर्वाट पंप त्वारा दाब को 0.00-01 mm पारे तक कम किया जाता है यहाँ अवलोकन किया गया की कण किर्णों की धारा कैथोड से उत्पन होती है और कैथोड से एनोड की ओर एक सीधी रेखा में गमन करती है इन्हें कैथोड की रन कहा जाता है जेजे थॉमसन ने खोज की कि कैथोड किर्णों में रिनात्मक रूप से आवेशित कन होते हैं जिन्हें इलेक्ट्रॉन कहा जाता है कैथोड किर्ण की विशेष्टा कैथोड किर्णे दृश्यमान नहीं होती हैं किन्तु fluorescent या phosphorescent की सहाएता से उनके वेवाहार का अवलोकन किया जा सकता है ये किर्णे विध्धुत और चुम्बिये क्षेत्रों की उपस्तिधी में सीधी रेखा में गमन करती है कैथोड किर्णे विद्धुत क्षेत्र द्वारा धनात्मक सिरे की ओर विचलित होती है इस प्रकार यह निशकर्ष निकाला गया कि किर्णों में रणात्मक रूप से आविशित कण होते हैं और इन्हें इलेक्ट्रॉन के रूप में जाना जाता है कैथोड किर्णे चुम्ब की एक शेत्र द्वारा विचलित होती है प्रोटोनों की खोज गोल्ड स्टीन ने छिद्रित कैथोड के साथ केनाल किर्ण पर प्रयोग किया उन्होंने अवलोकन किया कि कैथोड के पास नली के सिरे से एक चमाक निकलती है गोल्ड स्टीन ने निशकर्च निकाला कि इलेक्ट्रोनों या कैथोड किर्णे जो रिनात्मक रूप से आवेशित कैथोड से धनात्मक रूप से आवेशित एनोड की और गमन करती है कि अतिरेक्त अन्य किरण है जो विपरेद दिशा में एनोड से कैथोड की ओर गमन करती है चुँकि ये किरणे कैथोड में छिद्रों से होकर गुजरती है इसलिए गोल्ड स्टिन ने उन्हें एनोड या कैनाल किरणे कहा ये किर्णे विद्धुत क्षेत्र द्वारा रिनात्मक सिरे की ओर विचलित होती हैं इस प्रकार यह निशकर्ष निकाला गया कि किर्णों के धनात्मक रूप से आवेशित कण होते हैं और इन्हें प्रोटोन के रूप में जाना जाता है चेकविड ने अलफा कणों के साथ 4BE9 की पतली परत की बंबारी के दौरान निट्रोनों की खोच की उन्होंने दिखाया कि सभी अवलोकनों की व्याख्या की जा सकती है यदि उदासीन कणों से बने विकेर्ण का द्रव्यमान प्रोटोनों की बराबर हो इस उदासीन कण को निट्रोन नाम दिया गया निट्रोन का द्रव्यमान एक दशमलव शुन्य शुन्य आठ नौ आठ एम्यू या एक दशमलव छे साथ चार नौ पाँच गुणा दस से 27 केजी होता है इसमें कोई आवेश नहीं होता है विभिन कक्षाओं में इलेक्ट्रोनों का वित्रण प्रमाणू में इलेक्ट्रोनों का भरना बोर मॉडल पर आधारित होता है सूत्र है 2N की घात 2 जहां N बराबर 1, 2, 3 N बराबर 1 के लिए K बराबर 2N की घात 2 बराबर 2 गुणा 1 बराबर 2 N बराबर 2 के लिए L बराबर 2N की घात 2 बराबर 2 कोश्ठक 2 कोश्ठक घात 2 बराबर 8 N बराबर 3 के लिए M बराबर 2 N की घात 2 बराबर 2 कोश्ठक 3 कोश्ठक घात 2 बराबर 18 एन बराबर चार के लिए एन बराबर दो एन की घाद दो बराबर दो कोष्ठक चार कोष्ठक घाद दो बराबर बरत्यस सबसे बाहरी कोश में इलेक्ट्रोनों की अधिक्तम संख्या आठ हो सकती है किसी दिये गए कोश में इलेक्ट्रोन तब तक स्थान नहीं लेता है जब तक कि आंतरिक कोश नहीं भर जाते हैं अर्थात कोश क्रमानुसार भरे जाते हैं आईए कार्बन का इलेक्ट्रोनिक विन्यास लिखें। सबसे पहले आप जानते हैं कि कार्बन का परमाणू करमांक 6 है। K कोश में दो इलेक्ट्रोनों को भरिये। 6 इलेक्ट्रोनों अर्थात 4 को L कोश में भरिये। आप देखेंगे कि सबसे बाहरी कोष में चार इलेक्ट्रॉन हैं, किन्तु चार इलेक्ट्रॉन अश्टक को पूरा करने के लिए कम हैं। आईए अलियूमीनियम का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास लिए दूसरा उधारण लें। सबसे पहले आप Aluminium का प्रमाणु क्रमांक जानते हैं अर्थात 13 K कोश में दो इलक्टॉन भरिये L कोश में 8 इलक्टॉन फिर अगले कोश की ओर बढ़िये अर्थात M कोश में 6 इलक्टॉन अर्थात 3 भरिये प्रमाणु संख्या तथा द्रव्यमान संख्या एक पर्माणू में प्रोटोनों की संख्या उसकी पर्माणू संख्या को बताती है इसे जी द्वारा दर्शाया जाता है किसी तत्व के सभी पर्माणू की पर्माणू संख्या समान होती है उदाहरण के लिए कार्बन का पर्माणू द्रविमान 6 है और द्रविमान संख्या 12 है इसका अर्थ है कि कार्बन के किसी पर्माणू में 6 प्रोटॉन होते हैं किसी पर्माणू के नाभिक में उपस्थित प्रोटॉन और न्यूट्रॉन को न्यूकलियोन कहा जाता है द्रव्यमान संख्या को प्रोटॉन और न्यूट्रॉन के योग के रूप में परिभाशित किया जाता है उदाहरण के लिए किसी परमाणू में कारवन में 6 प्रोटॉन और 6 न्यूट्रॉन होते हैं इसलिए इनकी परमाणू संख्या 12 है हम जानते हैं कि पर्माणु द्रव्यमान 13 और द्रव्यमान संख्या 27 है दिये गए सूत्र में मान रखिए और उन्हें सरल कीजिए हम एक एल्यूमीनियम में 14 इलेक्ट्रॉन प्राप्त करते हैं समस्थानिक तथा समभारी समस्थानिक ऐसे पर्माणू जिनके पर्माणू संख्या बराबर हो परन्तु उनके द्रव्यमान अथ्वा न्यूट्रोनों की संख्या भिन-भिन हो समस्थानिक कहलाते हैं हाइड्रोजन के समस्थानिक प्रोटियम, ड्यूरियम तथा ट्राइटियम है प्रोटियम में एक प्रोटोन होता है, परन्तु कोई न्यूट्रोन नहीं होता है यूटीरियम में एक प्रोटोन तथा एक न्यूट्रोन होता है, जबकि ट्राइटियम में एक प्रोटोन तथा दो न्यूट्रोन होते हैं कारबन के अनेक समस्थानिक हैं, परन्तु इसके सबसे प्रसिद्ध समस्थानिक C12, C13 तथा C14 हैं, C12 में 6 इलेक्ट्रॉन, 6 प्रोटॉन तथा 6 न्यूट्रॉन होते हैं, C13 में 6 इलेक्ट्रॉन, 6 प्रोटॉन तथा 7 न्यूट्रॉन होते हैं, C14 में 6 इलेक्ट्रॉन, 6 प्रोटॉन तथा 8 न्यूट्रॉन होते हैं, संभारी विभिन तत्वों के ऐसे प्रमाणू जिनकी प्रमाणू संख्या भिन भिन हो परंतु उनकी द्रव्यमान संख्या समान हो संभारी कहलाते हैं उदाहरण के लिए केल्सियम की प्रमाणू संख्या 20 है तथा और्गन की प्रमाणू संख्या 18 है परन्तु इन दोनों की द्रव्यमान संख्या 40 है कैल्सियम में 20 इलेक्ट्रोन, 20 प्रोट्रोन तथा 20 नियूट्रोन होते हैं जबकि ओर्गन में 18 इलेक्ट्रोन, 18 प्रोट्रोन तथा 22 नियूट्रोन होते हैं आयरन तथा निकल की परमानु संख्याएं भिन है परन्तु इन दोनों की द्रव्यमान संख्या 58 है आयरन के एक प्रमाणू में 26 इलेक्ट्रोन, 26 प्रोट्रोन तथा 32 न्यूट्रोन होते हैं जबकि निकल के एक प्रमाणू में 27 इलेक्ट्रोन, 27 प्रोट्रोन तथा 31 न्यूट्रोन होते हैं